Hello everyone, welcome back to our channel. Hello friends, मैं पूनम स्वागत करती हूँ आपका cooking passion चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देर के रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
आज मैं आपके साथ गेहूँ के आटा और आलू से बना हुआ बहुत ही डिलीशियस नाश्ता रेसिपी शेयर करूँगी। फ्रेंड्स, आप इसको टी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। ठंड के दिनों में टी के साथ जब कुछ चटपटा और क्रिस्पी बन मिल जाता है तो दिन बन जाता है। और फ्रेंड्स, मैंने गेहूँ के आटे से इसलिए बनाया क्योंकि हेल्दी भी होगा और गेहूँ के आटा हर किचन में अवेलेबल होता है और बेसिक मसाले भी यूज़ किए जो आपके किचन में हर समय अवेलेबल होंगे। आपको कुछ भी स्पेशल नहीं चाहिए इस नाश्ता को बनाने के लिए, तो आप ट्राई ज़रूर करना। और फ्रेंड्स, गेहूँ के आटे से बना है तो ईजिली बन जाता है। और मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू है जिन्हें मैंने मोटे होल से कद्दूकस करके लिया, जिससे इसमें गुठलियाँ ना रहें। और मैंने टू टेबल स्पून जितना रिफाइंड ऑयल लिया है, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक लिया है, थोड़ा सा कटा हुआ धनिया, एक हरी मिर्च को फाइन चॉप करके लिया। आप ज़्यादा तीखा नहीं खाते या आपके घर में बेबी हो तो स्किप कर लें। और ये मैंने भुना हुआ जीरा पाउडर लिया हाफ़ टी स्पून। इसमें बहुत सारे मसालों का फ्लेवर है। वन टीस्पून मैंने चाट मसाला लिया है। आपके पास ना हो तो आप ड्राई मैंगो पाउडर का या लेमन जूस का भी यूज़ कर सकते हैं। हाफ़ टी स्पून गरम मसाला लिया है, हाफ़ टी स्पून चिली फ्लेक्स लिया है। आप फाइन वाली तीखी लाल मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं, आपके पास ना हो तो हाफ़ टी स्पून अजवाइन, वन थर्ड जितना हम नमक को डाल देंगे आटा में और अजवाइन को, और मैंने थोड़ा सा कटा हुआ धनिया भी डाला। आपके पास धनिया ना हो तो आप कसूरी मेथी का भी यूज़ कर सकते हैं, बट बहुत ही फ्लेवरफुल बनेगा जब ऊपर के लेयर में भी रहेगा ये। और मैंने फोर टीस्पून ही रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया, पूरा मैंने इसमें यूज़ नहीं किया है क्योंकि पहले हम बाइंड करके देख लेंगे, ज़रूरत के हिसाब से इसमें यूज़ करेंगे और अच्छे से मोयन कर लेंगे। ये देखिए परफेक्ट है मोयन, और मोयन हम नहीं डालेंगे इसमें। ये देखिए लड्डू बन रहा है और बिखर नहीं रहा है डालने पे। अब इसमें पानी डालकर हम इसका सेमी सॉफ्ट डो बना लेंगे, जैसे हम रेगुलर रोटी बनाते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स हम गेहूँ के आटे से बना रहे हैं तो हमें इसकी कंसिस्टेंसी वैसी ही चाहिए जैसे हम रेगुलर रोटी बनाते हैं। बहुत ज़्यादा हार्ड या बहुत ज़्यादा लूज नहीं रखेंगे और इसे हम रेस्ट पे रख देंगे जिससे सेट हो जाए। इतने हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। फ्रेंड्स, इसे आप और खस्ता बनाने के लिए इसमें टू स्पून जितना सूजी फाइन वाली भी ऐड कर सकते हैं। मैंने उसमें आलू में हरी मिर्च, हरा धनिया, चिली फ्लेक्स और गरम मसाला, चाट मसाला और जीरा पाउडर को भी ऐड कर दिया है। अब इसको मिक्स कर लेंगे और वन फोर्थ टी स्पून जितना नमक डाल देंगे। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही आप नमक का टेस्ट रखें और तीखा भी। अब दोबारा से हम मसल कर सॉफ्ट कर लेंगे। मैंने मसाला तैयार कर लिया और थोड़ा सा मैंने डस्ट किया है। अगर आपको ईजिली ऐसे ही बेलने में हो तो आप इसको ना डस्ट करें। अगर आपको भी लग रहा हो कि इसमें डस्ट करने की ज़रूरत हो तभी आप मैदा या आटा कुछ भी लगा कर डस्ट कर लें और इसे बेल लें। थोड़ा बड़ा शेप में ही बेलें और मैंने एक बार में ही जितना डो था उसका ही मैंने पूरा एक साथ बड़ा सा लोई बनाकर बेल लिया है। फ्रेंड्स, एक बार में ही ये नाश्ता बन जाएगा प्रॉपर तरीके से। अगर आप मेरे प्रोसेस से ही बनाएंगे, बट आप छोटा छोटा बनाना चाहते तो छोटी छोटी पूड़ियाँ शेप में बनाकर भी आप बना सकते हैं।
फ्रेंड्स ईजी भी बहुत है बनाना और ये मैंने देखिए ग्लास लिया है, साथ साइड में इसके धार है, मैंने उस ग्लास का यूज़ किया, आप कोई कटोरी या आप कुकी कटर का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें हम छोटी छोटी पूड़ियों जैसा कट लगा लेंगे। आप जितना बड़ा नाश्ता बनाना चाहे उतना बड़ा कटोरी या ग्लास का यूज़ कर सकते हैं या कुकी कटर से भी कट कर सकते हैं। देखिए एक बार में इतनी सारी पूड़ियाँ छोटी छोटी बनकर तैयार हो गई और इसको हम दोबारा से रीयूज़ कर लेंगे। देखा आपने कितना ईजिली बन जाता है। अभी हम जो आगे का प्रोसेस दिखाएँगे वो भी बहुत ईजी बन जाता है। फ्रेंड्स मेरे चैनल पर और भी गेहूँ के आटे से बने हुए ऑसम नाश्ता रेसिपी अपलोड है, आप चेकआउट ज़रूर करना। और ऐसे हम कट लगा लेंगे, फ्रंट और बॉटम तक कट नहीं लगाना है, छोड़ देना है आपको फ्रंट और बॉटम, और थोड़ी थोड़ी दूर पर लगा लें। फ्रेंड्स चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, जिससे मेरे ऑसम सी रेसिपी आप इंजॉय कर पाएँ। और आपको रेसिपी मेरी अच्छी लगती है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें अपने फ्रेंड्स और के साथ, और लाइक कमेंट भी किया करें प्लीज़। ये देखिए मैंने कट लगा कर रेडी कर लिया, ऐसे ही हम लगा लेंगे। और तीन में मैंने कट लगाया तो तीन मैंने छोड़े हैं, ऐसे ही मैंने डिवाइड किया है, क्योंकि मैं आपको दिखाएँगे क्यों मैंने ये प्रोसेस बताया है। वीडियो को स्किप मत करना, जिससे आप रेसिपी ट्राई करें तो आप परफेक्ट तरीके से बना पाएँ रेसिपी को, इसीलिए बोलती हूँ वीडियो को पूरा वॉच किया करें। और देखिए मैंने इसे पानी से ग्रीस किया है, ऑयल नहीं है। आप पतला मैदे का घोल बनाकर भी ग्रीस कर सकते हैं, ये टोटली ऑप्शनल है, या पानी से भी कर सकते हैं, आपका ईजिली हो जाएगा वर्क। दोनों प्रोसेस में कोई भी प्रोसेस। और देखिए जो जिसमें मैंने कट लगाया था उसको नीचे रखना है और जिसमें मैंने कट नहीं लगाया उसको ऊपर रखा है। और मैंने स्टफिंग रख दी है, बहुत ज़्यादा स्टफिंग भी ना रखें, आप जितनी बड़ी पूड़ी का शेप हो उसी हिसाब से रखें। और साइड्स में थोड़ा सा मैं ऐसे चिपका देंगे दोनों पूड़ियों को, जिससे ये अलग ना हो। और देखिए अब थोड़ा नाश्ता को ऐसे हम एडजस्ट कर लेंगे और बीच में हम थोड़ा सा इसे फ्लैट कर देंगे। ये देखिए इससे क्या होगा, जब हम फोल्ड करेंगे तो ये देखिए फोल्ड करने में आसानी होगी और साइड से हम इसको ऐसे चिपका देंगे। देखा आपने कितना इजी है। आप बच्चों को भी अगर आप एक बार ये वीडियो दिखा देंगे तो वो भी इस नाश्ता को प्रिपेयर कर सकते हैं। आपके घर में गेस्ट आने वाले हों या आपको टी टाइम पे खाना हो तो बहुत ही अमेजिंग ये स्नैक्स आप ट्राई ज़रूर करना। रियली फ्रेंड्स आपको बहुत पसंद आए। और गेहूँ के आटे से बना गेहूँ के आटा तो हर किचन में अवेलेबल होता है और जो मैंने मसाले यूज़ किए वो भी बेसिक हैं। और देखिए आपको थोड़े से साइड में पिंच करना था, आप थोड़ा सा पानी भी लगा सकते हो। और देखिए ऐसे फोल्ड कर दीजिए तो ऐसा शेप बन जाएगा। फ्रेंड्स बच्चों को ऐसे स्नैक्स बहुत पसंद आते हैं जो अट्रैक्टिव लगते हैं, इसीलिए मैं ज़्यादातर गेहूँ के आटे से भी बनाती हूँ कि जो बच्चों के लिए हेल्दी रहे। और देखिए आप ऐसा शेप भी दे सकते हैं, आप फोल्ड ना करें। मैंने सारे बना लिए हैं और गैस पर मैंने कढ़ाई को रखा, उसमें मैंने रिफाइंड ऑयल डाला है। गैस का फ्लेम लो है और लो टेम्परेचर गर्म ऑयल में ही हम डालेंगे। आपके पैन कढ़ाई में जितने एक बार में ईजिली फ्राई हो उतने ही डालें, एक साथ ना डालें। देखिए मैंने बट मेरी कढ़ाई में पूरे आ गए। और फ्रेंड्स मैंने बहुत ज़्यादा ऑयल भी नहीं डाला है। आप इसको एयर फ्रायर में भी कर सकते हैं, जो लोग बिल्कुल ऑयल ही नहीं खाना चाहते हैं, हम आपको ये भी बता दें आप इसको एयर फ्रायर में भी कर सकते हैं फ्राई।
ये देखिए, थोड़ी देर फ्राई होने के बाद हम इसको दूसरे साइड फोक से या आप स्पून से इसको पलट दे के करके और लो पर हम इसको फ्राई करेंगे, जिससे बहुत ही क्रिस्पी बनेगा और थोड़ी थोड़ी देर पर हम इसको उलटते पलटते हुए गोल्डन कलर आने तक, क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। रियली फ्रेंड्स, इतना क्रिस्पी और अमेजिंग लगता है कि आप मैदे वाले स्नैक्स भूल जाएँगे। फ्रेंड्स, ज़्यादातर मैदे से स्नैक्स बने हुए जो ज़्यादा हम खाते हैं रेगुलर तो थोड़ा हम लोगों को प्रॉब्लम होती है डाइजेस्ट करने में, बट गेहूँ के आटा तो हम रेगुलर खाते हैं, तो मैंने इसीलिए गेहूँ के आटे से बने हुए बहुत सारे हेल्दी नाश्ता अपलोड किए हैं जो आप बच्चों को बनाकर आराम से खिला सकते हैं। और देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है। एक्स्ट्रा ऑयल निकाल कर हम इसको निकाल लेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, हम आपको दिखाते हैं, देखिए कितना क्रिस्पी है, ये देखिए, और इसका अंदर का डिलीशियस सा स्टफिंग देखिए। आप इसको किसी भी होममेड चटनी के साथ, केचप के साथ या गर्मा-गर्म चाय के साथ खाकर इंजॉय करें। ठंड के दिनों में बहुत ही डिलीशियस लगेगा।
आई होप फ्रेंड्स मेरा ये गेहूं के आटे और आलू से बना हुआ नाश्ता आपको पसंद आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने फ्रेंड्स और के साथ, लाइक कमेंट भी करना। चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना, जिससे मेरे आने वाले हेल्दी नाश्ता रेसिपी आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। और फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें। Thanks for watching my video. Love you to family.